और इसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन से मैं इनवाइट करना चाहूँगी मोहम्मद हुसैन को। आप बिहार से हैं, mahatmagandhi पर हिंदी में अपना वक्तव्य प्रस्तुत करेंगे।
आदरणीय गुरुजन, अध्यापकगण और मेरे प्यारे मित्रों, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं मोहम्मद हुसैन पटना बिहार से हूँ। मुझे आज अपने राष्ट्रपिता के बारे में बोलते हुए बेहद खुशी हो रही है और गर्व महसूस हो रहा है। भारत अपनी जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी को पीपुल जी ट्वेंटी के रूप में देखता है। गांधी जी भी भारत के लोगों को लोकतंत्र का अभिन्न अंग मानते थे। आज पूरा देश गांधी जयंती को राष्ट्रीय पर्व के रूप में मना रहा है और उन्हें श्रद्धांजलि दे रहा है। गांधी जी की ताकत सत्य अहिंसा के सिद्धांत थे। सत्य अहिंसा के रास्ते पर चलकर उन्होंने आज़ादी की लड़ाई में कई आंदोलन किए और अंग्रेज़ों को भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया। यही वजह है कि आज के दिन पूरा विश्व अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाता है। मोहनदास करमचंद गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ, जिन्हें हम mahatmagandhi के नाम से जानते हैं। वे भारत एवं भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख राजनीतिक एवं आध्यात्मिक नेता थे। वे सत्याग्रह के माध्यम से अत्याचार के प्रतिकार के अग्रणी नेता थे, जिसने भारत को भारतीय स्वतंत्रता संग्राम दिलाकर पूरे विश्व के जनता को नागरिक अधिकारों और स्वतंत्रता के प्रति आंदोलन करने के लिए प्रेरित किया। मोहनदास करमचंद गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बागडोर संभालने के बाद पूरे विश्व में, पूरे देश में जनता को नागरिक अधिकारों और धार्मिक और नाग दरिद्रता से मुक्ति दिलाना, महिलाओं के अधिकार का विस्तार, धार्मिक एवं जातीय एकता के निर्माण के लिए कई कार्यक्रम चलाए। ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीयों पर लगाए गए नमक कर के विरोध में नमक सत्याग्रह किया। इसके बाद 1942 ईस्वी को अंग्रेज भारत छोड़ो आंदोलन से उन्हें विशेष विख्याति प्राप्त हुई। दक्षिण अफ्रीका और भारत में विभिन्न अवसरों पर उन्हें कई बार जेल भी जाना पड़ा, जिसके बावजूद वे सत्य और अहिंसा का पालन करते रहे और लोगों के बीच इसका पालन करने के लिए वकालत भी की। गांधी जी का जीवन साबरमती आश्रम में गुजरा। वे भारतीय परंपरागत पोशाक, धोती और सूत से बनी शॉल पहनी, जिन्हें वे स्वयं चरखे से सूत काटकर हाथ से बनाते थे। गांधी जी का जीवन दर्शन, उनके कार्य और आदर्श भारत की संपत्ति है, जिन्हें समझना और उसका पालन करना हमारा कर्तव्य है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत शुक्रिया।